नमस्कार, मैं डॉक्टर आस्था जैन, फर्टिलिटी स्पेशलिस्ट, Neelkanth hospital, Jaipur centre. हमारे समाज में IVF को लेकर के बहुत सारी गलत धारणाएं होती हैं, जिन्हें कि हम मिथ या मिसकंसेप्शन भी कहते हैं। तो आज हम डिटेल में बात करेंगे कि इनमें कितनी सच्चाई होती है। सबसे पहली जो गलत धारणा होती है IVF को लेकर के लोगों में, वह यह होती है कि IVF के ट्रीटमेंट के दौरान या उसके बाद महिला को पूर्णतः रूप से बेड रेस्ट करना पड़ेगा, जिसे कि हम कंप्लीट बेड रेस्ट भी कहते हैं, यानी कि वह हिल-डुल भी नहीं सकती है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये धारणा पूर्णतः रूप से गलत होती है। IVF के ट्रीटमेंट के दौरान महिलाएं अपना रोज़मर्रा का काम कर सकती हैं। जब उनका पिकअप होता है या एम्ब्रियो ट्रांसफ़र होता है, उस वक्त हम महिलाओं को एक से दो दिन का बेड रेस्ट एडवाइस करते हैं। ऐसे में हमारी सलाह यह होती है कि जिन महिलाओं का पिकअप हुआ है या ट्रांसफ़र हुआ है, ऐसी महिलाओं को भारी सामान नहीं उठाना चाहिए या लंबी दूरी का सफ़र तय नहीं करना चाहिए या हस्बैंड के साथ संबंध नहीं बनाने चाहिए। IVF को लेकर के दूसरी गलत धारणा लोगों के बीच में यह होती है कि IVF के ट्रीटमेंट के दौरान वह बहुत सारी चीज़ें जैसे कि फ्रूट्स या दूध से बनी चीज़ें उनका सेवन नहीं कर सकते हैं। तो यह धारणा पूर्णतः रूप से गलत है। IVF के ट्रीटमेंट के दौरान आप नेच-, नेचुरल तरीके से जो चीज़ें खाते हैं, नॉर्मली जो चीज़ें आप खाते हैं, जैसे कि आपका खाना या फ्रूट्स या दूध से बनी चीज़ें, इन सभी चीज़ों का सेवन कर सकते हैं। IVF pregnancy या नॉर्मल pregnancy, दोनों प्रकार की pregnancy में महिलाओं को हार्मोनल इम्बैलेंस वजह होने की वजह से शुरुआती महीनों में खाना ना पचने की बीमारी होना या जी मचलाना या उल्टियाँ होना, यह सभी समस्याएं होती हैं जो कि pregnancy बढ़ने के साथ-साथ धीरे-धीरे ख़त्म हो जाती हैं। तो ऐसे में हमारी सलाह यह होती है कि ऐसी महिलाओं को जो उन्हें भाता है या उन्हें सूट करता है, उसी तरीके के खाने को उपयोग में लाना चाहिए। अगर महिलाएं अच्छा स्वस्थ घर का बना हुआ खाना खाती हैं तो उससे वह इन सभी सारी समस्याओं को दूर कर सकती हैं या उनसे निजात पा सकती हैं। तीसरा जो मिसकंसेप्शन है IVF को लेकर के, वह यह होता है कि IVF में ट्विंस या ट्रिपलेट यानी कि जुड़वा या ट्रिपलेट बच्चे ही होते हैं। पर मैं आपको बताना चाहूँगी कि IVF के ट्रीटमेंट की सक्सेस को बढ़ाने के लिए दो या तीन भ्रूणों का ट्रांसफ़र किया जाता है, जिसमें से 70 से 80% केसेस में सिंगल यानी कि एक ही बच्चा होता है, 10 से 12% केसेस में ट्विंस pregnancy हो सकती है और 5 से 10% केसेस में ट्रिपलेट pregnancy हो सकती है। तो यदि आप ट्विन pregnancy या ट्रिपलेट pregnancy की डर की वजह से IVF का ट्रीटमेंट नहीं ले रहे हैं तो आप सिंगल ब्लास्टोसिस्ट ट्रांसफ़र भी करा सकते हैं, जिसकी वजह से आपको सिंगल pregnancy होने के चांसेस होते हैं। IVF को लेकर के चौथी जो गलत धारणा होती है वह यह होती है कि IVF pregnancy की डिलीवरी नॉर्मल तरीके से नहीं हो सकती, सिर्फ सिजेरियन से हो सकती है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि यह धारणा भी गलत है। IVF की pregnancy नॉर्मल pregnancy जैसे ही होती है। अगर IVF की pregnancy में सिजेरियन सेक्शन करना पड़ता है तो वह डिपेंड करता है कि उस वक्त माँ की स्थिति और बच्चे की स्थिति कैसी है। इसमें सिजेरियन डिलीवरी उन्हीं महिलाओं की की जाती है जैसे कि उनका अगर बीपी बढ़ गया है या बच्चेदानी का रास्ता नहीं खुल रहा है या बच्चा अत्यधिक वज़न का है, बच्चा उल्टा है या बच्चे की आंवल नीचे की ओर है, तो इन महिलाओं में हम लोग सिजेरियन डिलीवरी की सलाह देते हैं। इसके अलावा IVF में नॉर्मल डिलीवरी भी की जा सकती है। तो अगर आप इन्हीं सभी मिथ्यों के चलते हुए ivf treatment लेने से कतरा रहे हैं तो आप हमारे सेंटर पे विज़िट करके इसके बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।